नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिलीप परमार और आप देख रहे हैं dj shakti. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं साउंड क्राफ्ट का जो मिक्सर आता है MFXi, जो 20 चैनल का मिक्सर आता है, उसमें हम dd3 Echo कैसे लगा सकते हैं, तो यही जो है इस वीडियो में हम सीखेंगे। तो इस वीडियो में जो है एकदम एंड तक बने रहिए। इस वीडियो को जो है लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और हमारे इस dj shakti चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को।
तो आप देख सकते हैं ये है हमारा साउंड क्राफ्ट कंपनी का MFXi मॉडल। तो ये 20 चैनल का मिक्सर है और यहाँ पर आप देख सकते हो ऑक्स 1 और ऑक्स 2 जो है दिया गया है। तो किसी भी एक में से आपको आउटपुट निकाल लेना है। तो हमने यहाँ पर ऑक्स 1 में से आउटपुट निकाला, वो आपको dd3 में इनपुट में लगा देना है, ठीक है। यहाँ पर जैसे आप इनपुट में लगा देंगे उसके बाद सामने की ओर जो है आउटपुट का ऑप्शन दिया गया है dd3 में। तो आपको क्या करना है, dd3 में से जो है आउटपुट में से निकाल कर यहाँ पर जो है स्टीरियो रिटर्न के जो है लेफ्ट और राइट दिए गए हैं, ठीक है। ऊपर की साइड आप देख सकते हो यहाँ पर स्टीरियो रिटर्न लिखा हुआ है, यहाँ पर लेफ्ट मोनो है और राइट का दिया गया है, ठीक है। तो आप किसी भी एक में लगा सकते हो। तो यहाँ पर चलिए फिलहाल जो है राइट में लगाया है। तो राइट में लगा देने के बाद अभी यहाँ पर जो है हमने माइक्रोफोन को इनपुट किया हुआ है। तो यहाँ पर जो है इसका वॉल्यूम हम यहाँ से खोलते हैं।
Hello, hello,
तो जैसे कि आपने सुना कि इसमें इको नहीं आ रहा, तो स्टीरियो रिटर्न के नीचे जो है लेवल का वॉल्यूम दिया गया है उसको जो है खोलना है। उसके बाद हमने ऑक्स 1 में से जो है आउटपुट निकाला था, तो जिस भी चैनल में आपको इको चाहिए उसका जो है ऑक्स 1 का वॉल्यूम यहाँ से खोलना है, ठीक है। तो अभी आप जो है सुनिएगा।
hello, check, check, hello,
तो अभी आपने सुना इसमें जो है इको आ चुका है। तो इस तरह से आप जो है इसमें इको लगा सकते हैं। और दूसरा तरीका इसमें यह है कि बाजू में जो स्टीरियो वाली चैनल्स दी गई है, ठीक है, दो स्टीरियो चैनल्स इसमें दी गई है, तो आप किसी भी स्टीरियो चैनल में भी लगा सकते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पर हमने एक स्टीरियो चैनल में लेफ्ट में लगा दिया है, तो यहाँ पर नीचे की ओर से जो है स्टीरियो चैनल का वॉल्यूम हमें ओपन करना है और उसके बाद ऊपर की साइड जो गेन दिया गया है उसको भी आपको खोलना है। तो इस तरह से भी इको इनपुट कर सकते हो।
hello, check, hello, hello,
तो अभी हम जो है दूसरी चैनल में भी इको लगाकर देख ही लेते हैं। तो उसका वॉल्यूम हमने यहाँ से खोल दिया, यहाँ से जो है जैक दूसरी स्टीरियो चैनल में लगा दिया। तो इस तरह से भी आप लगा सकते हो।
hello, check, hello, hello,
तो हमने दो तरीके देखे। तो अभी तीसरा तरीका यह है कि इसमें जो है लाइन इनपुट के सॉकेट हमें देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो किसी भी लाइन इनपुट के सॉकेट में आप लगा सकते हो और जिस भी सॉकेट में आपने लगाया उस चैनल की ऑक्स के वॉल्यूम दोनों बंद होने चाहिए। उसके बाद इसका वॉल्यूम यहाँ से खोलना है।
Hello check, hello hello hello.
तो इसी तरह से आप जो है ये मिक्सर में इको लगा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को जो है लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और हमारे dj shakti चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। मिलते हैं एक नई वीडियो में, आप रखना अपना ख्याल। Tata bye bye and thank you.